यह समय सोचने का नहीं है बेटी यह हम दोनों की जिंदगी और मौत का सवाद है पिता जी पुछेगी तुम्हें क्या पताऊंगी किसका नाम लोगी पुलिस को तुम यह बताना कि तुम्हारे साथ बलातकार गुआ है हाँ बेटी बलातकार प्रले नात की प्रले से बचने का यह एक ही तरीखा है तुम उन्हीं तीन लड़कों का नाम पुलिस को बता देना जिन्होंने तुम्हें हस्पतार पहुचाया है पीता जी लगता है पापियों के साथ रहकर आपका दिमाग भी उन्हीं की तरह हो गया है आप यह कह रहे हैं मैं उन लड़कों को फांसी के फंदे तक पहुचा दू जिन्होंने मेरी जिद्दगी बचाई नहीं पीता जी मैं ऐसा हर्गिस नहीं करूंगी हर्गिस नहीं कर अगर उन्हें फांसी लग भी गई तो हमारा क्या जाएगा बेटी उन लोगों की जिंदगी से कहीं ज्यादा कीमती हमारी जिंदगी है पुलिस को वही बताना जो मैंने तुम्हें कहा है मगर गुत्ता जी किसी के सपने पूरे करने के लिए किसी के अर्मानों का गला तो न आप मुझे मत सिखाओ समझे सेनियर और जुनियर का मतलब ये तो नहीं सर कि आप कुछ भी करें और मैं चुप-चाप देखता रहूं ऐसा कभी नहीं होगा मैं आपकी गलत रिपोर्ट पर हरगी साइन नहीं करूंगा जो उन तीन दोसों को फांसी के फंदे तक पहुचा अज से पांच साल पहले डॉक्टर श्रीवास्तव ने इसी तरह कि ये खलत रिपोर्ट पर साइन करने से इंकार कर दिया गुंडा स्वामी के आद्मियों ने उसे छटी मंजिल से नीचे फैंक दिया और पुलिस ने उसकी मौत को आत्मत्या समझ कर उसकी फाइल हमेशा में अगर तुम भी उसी रहा पर चलना चाहते हो तो ऐसी विश लड़की हूँ मैं आलो की बहन जिसे तुम्हारे कोई बहादूर इंस्पेक्टर ने बलात करके जुड में पकड़ा है कहा है वो इंस्पेक्टर मैं उससे मिलना चाहती हूँ सलाम साब साब अच्छा तो आप ही है वो साब मैं पूछती हूँ तुम पुलिस वालों को हुआ क्या है जो गुनेगार को निर्दोश और निर्दोश को गुनेगार समझ लेते हैं सुरा था कानू नंदा होता है अगर तुम्हे तो भगवान ने एक नहीं दो दो आखें दी हैं और वो भी चिल की तरह मोटी-मोटी क्या वो तीनों को किसी भी तरह से बदमाश लगते हैं अरे अरे मेरा भाई आलोक वो तो किसी लड़की से बात करते हुए बिकापता है वो किसी भी बवनने के लाइक है अरे इस तरह घूर घूर के क्या देख रहे हो मैंने कभे लड़की नहीं देखी क्या लड़कियां तो बहुत देखी लेकिन तेरे जैसे तिक फैली बार देखी क्या नाम है तुम्हारा शांती शांती वह किया कमाल का नाम रखा है चुन के माबापने शांती जो इस देवी के चेरे और जीमान से शहत की तरह तपक रही है हाँ हस क्या रहे हो दात निकाल कर मुझे अपने भाईयों से मिलना है हावलदार मिलने दो इसे साथ उन तीनों को अस्पताल ले गए हैं शिराखत के लिए संजय चोहान आलोक वर्मा और अली खान यही वो तीन लड़के हैं जो आपको अस्पताल में छोड़कर भाग गये थ मैं लुछा थज हुआ है यह जूट है यह सरासर जूट है हमने कोई बलाकर नहीं किया सच कह रहा है मेरा बेटा इस्पेक्टर साहब यह जूटी है जूटी है यह तुम लड़की नहीं लड़के के नाम पर एक कलंग हो अगर किसी ने भावी को हाथ लगाया तो इंस्पेक्टर वाबले आप जान बुछ कर अंजान बन रहे हैं आप अच्छी तरह जानते हैं कि यह रूदर पताप चोहान की पत्नी हैं याद है डियाजी रूदर पताप चोहान जिनके अंतिम संस्कार पर आपने लंबा चौड़ा भाशन जाड़ दिया था जो आज भी हम पुलीस डिपार्मेंट के लिए आधर शे उनकी पत्नी आई तो यह भी किसी मामुली आदमी की बेटी नहीं है यह इस राजी के गश्म तो यह इस कि अ कि बेटी आप है हरी बर्षा स्वीगिंग जस सहाब मैं प्रलैनात गुंडा स्वामी बोल रहा हूं यह अनर दांसर मिस अनीता चौधरी की लाज का समुंदर के उसी किनारे से मिलना और उसी जगह से राधा तंडेल के कपड़े और सेंडलो का मिलना इस्पेक्टर वागले को मिलिवी गोली और अनीता चौधरी के पेट से निकलिवी गोलियों का एक रिवाले से चला होना किसी दोस्त ने बड़े आसानी के साद कह दिया कि इस केस ने किसी और का हाथ भी हो सकता है लेकिन ये बात कहते हुए मेरे फादल दोस्त भूल गए केनिता चौधरी की लाश के पास संजे चौहान का पर्स भी मिला है यूर उनर मिस्राधर टंडेल जिनके साथ बलातकार हुआ उन्होंने अस्पताल में पुलिस इस्पेक्टर के सामने इन तीनों की शराख की है यूर उनर इसके अलावा डॉक्टर गुप्ता की रिपोर्ट मौजूद है इन तमाम बातों से जाहर है यूर उनर कि रेप और मरडर इनी तीनों ने एक साथ मिल कर किया है लहाजा मेरी कोर्ट से गुजारिश है इनकी जमाने किसी भी कीमत पर मनजूर नहीं की जाए सरकारी वकील की दलीलों को मद्दे नज़र रखते हुए यदालत संजे चोहान, अलोक वर्मा और अली खान की जमाने तना मनजूर करती है और इन्हें पॉलीस की हरासत में रखने का हुक्म देती है योर अनर, मैं इंस्पेक्टर वाग ले इस केस की चान में मैं कर रहा हूँ अदालत से इस केस के बारे में कुछ कहने की इजाज़त चाहता हूँ इजाज़त है थांक्यू सर योर अनर, इनसाफ के इस मंदिर में आपको न्याय करते हुए कई साल हुए होंगे और इन सालों में आपके सामने रेप और मर्डर्स के अंगिनत केसे भी आये होंगे क्या उन अंगिनत केसों में आपके सामने कोई ऐसा केस आया है जहां कटल और बलादकार करने वाले ने जिसके उफर बलादकार किया है उसे खुद अस्पताल पहुंचाया हूँ और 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 इंस्पेक्टर वागले मुझसे सवाल करने की बजाए आप इस केस में रोशी डाली है वही कोशिश कर रहा हूं सर अदालत सरकारी वकिल की जिन दलीलों को मद्दे नज़र रखते हुए इन लड़कों की जमानत नामंदूर कर रही है मैं उनी दलीलों के बारे में कुछ कहने के इजाज़त चाहूंगा इजाज़त है सरकारी वकिल का कहना ये है कि अनीता चोधरी की लाश के पास संजे चौहन का पर्स मिला हो सकता है बेहोश रादा टंडल को उठाते वक्त वो पर्स वहां गिर गया हो अब इनका कहना ये है कि रादा टंडल ने इन लड़कों के खिलाब बयान दिया है इंस्पेक्टर वाग ले अगर मैं चाहूं तो अदालत की तोहीन के जुर्म में मैं तुम्हें अभी टर्मिनेट कर सकता हूं कोई परवा नहीं है मुझे इस बात की मेरा तो विश्वास उठ गया इस कानून से कानून यह कानून तो अच्छन मुझ्रिमों की रखेल बन बैठा है इसलिए लोग अदालत का दर्वादा खटकटाने के बजाए बुंदों की चौखट चुमते हैं अगर जिन्दगी में कि इने किने भुककड लोगों की वज़े से आदालत शत्रंच की विसाथ बन गई है जहां कोई भी आकर कानून से खेल सकता है लेकिन इन खिलाडियों को अगर मैंने सच्चा कानून नहीं सिखाय तो मेरा नाम भी श्वाजी राव आगले में नहीं यार इस तरह तो हिमत हार के हम बिना फांसी के ही मर जाएंगे यह क्या हो गया तुम दोनों को यार अली सोचता हूँ मेरी बेहन शांती पर क्या बीद रही होकी मुझे पड़ा लिखा कर एक बड़ा इंसान बनाने के लिए क्या कुछ नहीं किया उसके लोगों के घर में काम कर करके अपने हाथों पे मेहनी की जगा छाले डाल ली उसने अलोग तुम्हारी तो वह सिर्फ बहन है अगर मेरे लिए वह बेहन भी है और मां भी है अगर बच्पन से ही उसका प्यार मुझे ना मिला होता है तो शायद यानात सडकों पर ही अपना दम तोड़ देता मेरी मां पर भी क्या भीत रही होगी वह तो रो रोकर पागल हो गई होगी अगर मुझे कुछ हो गया तो उसका बरोसा भगवान पर सभी उठ जाएगा तुम्हें इन तील रखों के केस में कहां हो लज गये वो सकता है इन बच्चों केस महज इत्वाक की हो इत्वाक नहीं है सर्फ यह कडिया भले ही अलग अलग नदर आ रही हो लेकिन अगर गौड से देखे तो यह सब एक ही जंजीर की कडियां है जिसमें एक नएक दिन जीवनलाल तंडेल रसिखनाथ और गुंडा स्वामी की कलाईयां फसेंगे यह इत्तफाक नहीं है इत्तफाक नहीं है अलो सर मैं बाई तुम्हारी आवाज अच्छी तरह पैचानता हूँ जेलर तुम वहां से कुछ नहीं बोलोगे सर्प सुनो क्योंकि जब से तुम्हारी जेल में सूर्य देव सिंग आया है वो तीन लांडो के केस की सीड़ी बना कर मुश्टक पहुचे उसके पहले उसकी सीड़ी के हर दंडे को काट कर फेक दूँगा मैं सुनो जी मुन्ना और उसके खतरना खुनी साथियों को अज रात को पुलिस की वर्दी में जेल से बाहर निकाल दो और उनको समझा दो बुलिस निशन जाकर उंतिनो अड़कों का देल आदमा अथ्या के नाम पर भाड़ दी काण आख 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 आ है कि टेलिफॉन का वाइर काट दो अब इसे बांदो जरो मत तुम्हारी जमाना थो चुकी है हम लोग तुम्हेर यहां करने आए हैं अब अब इसे बांदो द्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट जब धित्यू क्या भक्त्र नग्ट्ट्ट्ट्ट्ट रिए कर दो कुछी देर पहले तुम जेल की कोठरी में बंद थे फिर वहां से निकले गैसे और अपने ये कपड़े पहन कर यहां किसके हुकम से आए हम अपने हुकम के खुद मालिक हैं हम अपने हुकम से ही अंदर आये थे और अपने हुकम से बाहर चले जाएंगे तुम से अच्छी तर मालुम होना चाहिए कि तुम किसके सामने बैठे हो हम उसी लिए तो जूते तुह Aa ciri player लगाते। सूर्य देव सिंग बूल कैसे गए अब और आज भी प्रिगेडियर है तो तुम जैसे मुझ् fibre टात नातक ता तक पहुंचने के लिए और ये रहे तुम्हारे काम के कागज ये हमारा रहाई का ओर्डर और ये है तुम्हारी गिरिफतारी का वारंट याद करो वो दिन जब तुमने ये वर्दी पहनने से पहले एक असब खाई थी याद करो हम कसम खाते हैं कि हम पुरी मांदारी और वफादारी से देश और कानून की रक्षा करेंगे कि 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 नंगों की बारात में ये वर्दी वाला दूला नहीं जाएगा वागले इसके भी कपड़े उतार डालो कि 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 तुम कर दो कि कि कर दो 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 को आसे मैं समा लूंगा